Hello friends, मैं Diploma in Pharmacy के सब्जेक्ट फार्मास्यूटिक, जिसका कि सब्जेक्ट कोड ER20-11T है, उसके चैप्टर 4 में इस वीडियो में हम लोग Size Reduction में Hammer Mill के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Hammer Mill के principle, construction, working, application, advantage और डिसएडवांटेज के बारे में डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महेंद्र सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग Hammer Mill को देखें तो हैमर का क्या मतलब होता है, हथौड़ा, और मिल हमारा वो इक्विपमेंट है जिससे हम लोग सब्सटेंस के साइज को छोटा करते हैं। तो जब भी हम लोग आगे जितने भी यूनिट ऑपरेशन में इक्विपमेंट के बारे में बात करेंगे तो वहाँ पे जो हेडिंग्स के बारे में हम लोग बात करेंगे कि वो इक्विपमेंट के सिद्धांत पे काम करता है, उसके प्रिंसिपल को देखेंगे, वो किस तरीके का बना हुआ होता है, उसके कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करेंगे, वो किस तरीके से काम करता है, उसके वर्किंग के बारे में बात करेंगे, उसको हम लोग किन किन चीज़ों में यूज़ करते हैं, उसके एप्लीकेशंस को देखेंगे, उसके क्या फ़ायदे हैं, एडवांटेज है उसको देखेंगे, और उसके क्या क्या डिसएडवांटेज है उनके बारे में बात करेंगे। तो हर इक्विपमेंट में ये हेडिंग हमारी लगभग सेम होंगी। तो आइए अगर हम लोग Hammer Mill को देखते हैं तो अगर हमें किसी भी सब्सटेंस के साइज को छोटा करना होता है तो बेसिकली किन किन प्रिंसिपल पे, किन किन मैकेनिज्म के थ्रू उसके साइज को छोटा कर सकते हैं। तो अगर आपको मैं कोई एक जो पार्टिकल है वो दूँ, कोई एक चीज़ दूँ, कोई एक पत्थर दे दूँ, ईंटा दे दूँ, तो अगर मैं कहूँ इसके साइज़ को छोटा करना है तो आप किन किन तरीक़ों से उसके साइज़ को छोटा कर सकते हैं। तो अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं क्या करूंगा कि मैं एक कोई हथौड़ा लूँगा या कोई भी रॉड लूँगा और उससे उसके ऊपर एक उसको बीट करूंगा, उसको चोट पहुंचाऊंगा। तो जब मैं इस तरीके से सब्सटेंस के साइज़ को छोटा करूंगा तो जो प्रिंसिपल है वो कौन सा होगा, इम्पैक्ट का। उसके बाद में अगर मैं उसको किसी कोई रफ हमारी जो हमारी सरफेस है या कोई छन्नी वगैरह है उसके ऊपर अगर घिसूंगा तो क्या होगा, तब भी उसकी जो बाहर की सरफेस है उससे छोटे-छोटे पार्टिकल्स टूट के वहाँ पे अलग होंगे, तो उससे भी सब्सटेंस का साइज छोटा होगा। तो ये जो प्रिंसिपल है जिस पे मैं उसको रफ या ग्रूव्ड जो सरफेस है उसके ऊपर घिस रहा हूँ तो वो हमारा वहाँ पे एट्रिशन का जो प्रिंसिपल है वो कहलाता है। वो जैसे कि जब हम लोग को वो बनाना होता है गाजर का हलवा वगैरह, तो हम लोग क्या करते हैं कि उसको वहाँ पे कद्दूकस के ऊपर घिसते हैं। तो जो वहाँ पे हमारा कद्दूकस है वो क्या है, एक रफ जो हमारी है वहाँ पे सरफेस वो है, जब उसके ऊपर घिसते हैं तो वो वहाँ पे छोटे-छोटे पार्टिकल्स में अलग हो जाता है। तो वो प्रिंसिपल हमारा एट्रिशन का कहलाएगा। अगर हमको, अगर पार्टिकल और अगर हमें सब्सटेंस के पार्टिकल को छोटा करना है तो उसके ऊपर मैं कोई प्रेशर अप्लाई कर सकता हूँ, हैवी वेट अगर उसके ऊपर रखूँ तो क्या होगा, तो वहाँ पे भी उसका साइज छोटा होगा। तो ये जो प्रिंसिपल है वो कंप्रेशन का जो प्रिंसिपल है वो यहाँ पे कहलाता है। अगर मुझे ईंटे के साइज को अगर छोटा करना है और सामने से कोई रोड रोलर अगर जा रहा है तो मैं अगर उसके नीचे उसको अगर प्लेस कर दूंगा तो जब वो उसको पास करेगा तो वहाँ पे मेरे ईंटे का पाउडर बन जाएगा। तो इस तरीके का जो प्रिंसिपल है वो हमारा कंप्रेशन का प्रिंसिपल कहलाता है। या किसी धारदार चीज़ को लूँ, ब्लेड को लूँ और उससे उसको काट दूँ तो वो भी, उससे भी उसका साइज छोटा होगा और ये प्रिंसिपल हमारा जो कटिंग का प्रिंसिपल है वो कहलाता है। तो हमारा जो साइज को रिड्यूस करने के जितने भी इक्विपमेंट हैं वो इनमें से किसी एक या एक से अधिक प्रिंसिपल पे हमें वर्क करते हुए देखने को मिलते हैं। तो आइए अगर Hammer Mill के प्रिंसिपल को देखें तो जो Hammer Mill है वो हमारा इम्पैक्ट के प्रिंसिपल पे वर्क करता है। इसमें हमारे रैपिडली मूविंग जो हैमर्स होते हैं वो जब उसके कांटेक्ट में पाउडर मटेरियल आता है तो वो उसके ऊपर इम्पैक्ट करता है। तो जब जो पाउडर मटेरियल के ऊपर इम्पैक्ट होता है तो वो हमें टूटते हुए और उसका साइज छोटा होते हुए देखने को प्राप्त होता है। उसके साथ साथ में जब इम्पैक्ट होता है तो फिर हमारा जो पार्टिकल है वो वहाँ टूटा, उसके बाद में वो जाके इक्विपमेंट के वॉल के साथ में भी टकराता है, इम्पैक्ट होता है तो उसका और साइज वहाँ पे छोटा होता है। पार्टिकल आपस में भी टकराते हैं तो उसमें भी वहाँ पे इम्पैक्ट होता है और पार्टिकल का साइज छोटा होता है। तो इस तरीके से अगर आपसे कोई पूछता है कि Hammer Mill किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है तो आप कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं कि जो Hammer Mill है वो इम्पैक्ट के प्रिंसिपल पे वर्क करता है। Hammer mill work on the principle of impact. अब हम लोग इसके कंस्ट्रक्शन को देख लेते हैं। तो इसका जो कंस्ट्रक्शन है ये इसका एक काफ़ी सिंपल डायग्राम है। इसको जब आप दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे तो आप एग्जाम में इसको अच्छे से ड्रॉ कर पाएंगे। तो आइए इसके डायग्राम को अगर देखें तो ये जो हमारा इसका डायग्राम है, ये जो इसका ये आउटर हमारा सरफेस है, ये बेसिकली मिलिंग चैम्बर कहलाता है। इसी के अंदर हमारे सब्सटेंस का साइज हमें छोटा होते हुए देखने को मिलता है। उसके बाद में इसका जो बीच का पोर्शन है यहाँ पे एक शाफ्ट होता है और शाफ्ट किसी मोटर से कनेक्टेड होता है और इसी शाफ्ट के ऊपर हम लोग हैमर्स को यहाँ पे अटैच कर देते हैं, माउंट कर देते हैं। तो इस तरीके से जब जो मोटर है उसको ऑन करते हैं तो शाफ्ट घूमता है और शाफ्ट घूमता है तो ये हैमर्स भी हाई स्पीड पे हमें घूमते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। उसके बाद में ये जो स्ट्रक्चर है ये हॉपर कहलाता है। हॉपर में हम लोग जो भी सब्सटेंस जिसका साइज हमें छोटा करना होता है उसको यहाँ से इंट्रोड्यूस करते हैं और वो सब्सटेंस जिसके साइज को हमें छोटा करना होता है वो बेसिकली फीड कहलाता है। और यहाँ पे जो हमारा मिलिंग चैम्बर है उसका जो बेस है, उसका जो नीचे का पोर्शन है, वहाँ पे हम लोग एक स्क्रीन को, छन्नी को अटैच करते हैं। ये जो हमारा छन्नी है उसका पोर साइज हमें किस साइज के पार्टिकल की रिक्वायरमेंट है उसके अनुसार हम लोग छन्नी को प्लेस करते हैं। और जब रिक्वायर्ड जो हमारा साइज है उसका जो पार्टिकल है उसका साइज रिक्वायर्ड रूप में रिड्यूस हो जाता है तो वो छन्नी को क्रॉस करके हमें रिसीवर में कलेक्ट होते हुए देखने को प्राप्त होता है। और जो ओवर साइज के पार्टिकल्स होते हैं वो अभी भी इसके अंदर मूव होते रहते हैं जब तक उसका साइज प्रॉपरली छोटा नहीं हो जाता। अब आइए हम लोग यहाँ पे इसके कंस्ट्रक्शन में कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, क्योंकि खाली डायग्राम से ही काम नहीं चलेगा, एग्जाम में आपको कुछ पॉइंट्स को भी यहाँ पे लिखना होगा। तो अगर सबसे पहले देखें तो जो हमारा Hammer Mill है ये आइदर जो हॉरिजेंटल शेप टाइप का हो सकता है या वर्टिकल शेप टाइप के हम लोग जो हैमर है उनको यूज़ करते हैं। तो लाइक अगर इस डायग्राम में देखें तो अगर हम लोग ये जो हमारे यहाँ पे हैमर है, इतनी असेंबली है, इसको अगर ये मान लें कि ये कोई फ़ैन है, तो जो हमारा जो फ़ैन है उसका जो यहाँ बीच का जो गोला है उसको हम लोग शाफ्ट मान लेते हैं और जो फ़ैन है उसकी ब्लेड को हम लोग हैमर मान लेते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि वो फ़ैन जिनको हम लोग अपने जो रूफ है, छत है, उस पर प्लेस करते हैं, वो हमारा जो क्षितिज है, होरिजन है, उसके होरिजेंटल हमें उसके ही हमें वहाँ समानांतर मूव होते हुए देखने को मिलता है। तो वो अगर हमारा इस टाइप का हैमर है तो उसको हम लोग बोलते हैं हॉरिजेंटल शाफ्ट टाइप। उसके बाद में अगर हम लोग जो टेबल फ़ैन है उसको देखें तो उसमें क्या है कि जो हमारा जो फ़ैन है वो बेसिकली जो होरिजन है उसके वर्टिकल हमें मूव होते हुए वहाँ पे देखने को मिलता है। तो अगर इस टाइप का हमारा वहाँ पे हैमर्स हैं तो उसको हम लोग यहाँ पे वर्टिकल शाफ्ट टाइप के Hammer Mill के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो I think so इसका जो ओरिएंटेशन है वो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग हैमर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारे हैमर्स हैं वो बेसिकली हम लोग हार्ड स्टील के हैमर्स को यूज़ कर सकते हैं, स्टेनलेस स्टील के हैमर्स को यूज़ कर सकते हैं, या ऐसा कोई भी मटेरियल जो कि एब्रेसिव रेसिस्टेंट हो, हमारे प्रोडक्ट के साथ में रिएक्ट न करे, ख़राब न हो, तो उसको भी हम लोग यहाँ पे एज ए हैमर यूज़ कर सकते हैं। तो हम लोग हार्ड स्टील, स्टेनलेस स्टील या एब्रेसिव रेसिस्टेंस मटेरियल के हैमर्स को यूज़ करते हैं। अब अगर हम लोग फार्मास्यूटिकल फील्ड को देखें तो हमारा जो फार्मास्यूटिकल पर्पज़ है, फार्मास्यूटिकल वर्क है, उसके लिए स्टेनलेस स्टील के हैमर सफिशियंट होते हैं, क्योंकि ये हमारे अधिकतर मटेरियल्स के साथ में रिएक्ट नहीं करते हैं। तो इस तरीके से हम लोग फार्मास्यूटिकल फील्ड्स में स्टेनलेस स्टील्स के हैमर्स को प्रेफर करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग जो हैमर्स हैं उनके शेप के बारे में बात करते हैं तो इसको हम लोग अधिकतर स्ट्रिप्स जो शेप्स हैं उसके हैमर्स को भी यूज़ कर सकते हैं या बार शेप के हैमर्स को यूज़ कर सकते हैं। अगर उसकी जो सरफेस है वो चिपटी है, लाइक स्केल को अगर हम लोग देखें तो जो स्केल हमारी होती है उसकी जो सरफेस है वो चिपटी होती है, उस तरीके का अगर हैमर है तो वो हमारा जो स्ट्रिप शेप का है वो कहलाता है। और अगर ये जो हमारा है पेन, अगर ये, ये यहाँ पे वो गोलाकार है, अगर हमारा जो हैमर है वो गोलाकार होता है, बार शेप का होता है, तो उसके भी हैम उस शेप के भी हैमर्स को हम लोग यूज़ करते हैं। लेकिन जो टैबलेट ग्रैनुलेशन की हमारी प्रोसेस है उसमें अधिकतर हम लोग जो हैमर यूज़ करते हैं वो बार शेप के हैमर्स को यहाँ पे यूज़ करते हैं, क्योंकि हमें उसमें जो पार्टिकल्स चाहिए वो सिंपली जो हमारे गोलाकार ग्रैन्यूल्स हैं वो चाहिए, तो उसके लिए हम लोग बार शेप के हैमर्स को ही प्रेफर करते हैं। अब अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो जो हैमर है वो या तो वहाँ पे रिजिड होगा, अपने प्लेस पे बिल्कुल फिक्स होगा, उसमें अपने प्लेस पे कोई उसका मूवमेंट नहीं होगा, या स्विंग टाइप का होगा। वो अपने प्लेस पे उसमें वो वहाँ पे सिंपली इस तरीके से अगर उसमें मूवमेंट हो रहा है, अपने प्लेस पे वो घूम भी रहा है, तो वो हमारा स्विंग टाइप का कहलाता है। अब अगर हम लोग देखें तो ये जो हमारा यहाँ पे है चैम्बर, उसके अंदर ये सब यूनिट हमारी इनक्लोज्ड होती हैं और वहाँ पे हमें एक जो हमारा वो रिमूवेबल स्क्रीन है वो हम लोग उसके जो बेस है वहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, जिसके थ्रू हमारा मटेरियल पास होके बाहर निकलता है। तो ये जो स्क्रीन है वो बेसिकली यहाँ पे रिमूवेबल होती है। एज़ पर द रिक्वायरमेंट हमें किस साइज़ का पार्टिकल चाहिए हम लोग अपने हिसाब से स्क्रीन को चेंज कर सकते हैं। तो ये हमारा Hammer Mill का सिंपली कंस्ट्रक्शन है। अब आइए हम लोग Hammer Mill की वर्किंग के बारे में बात कर लेते हैं। तो Hammer Mill किस तरीके से काम करता है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, Hammer Mill के अंदर जो हमारे हैमर्स हैं उनको रोटेट करना स्टार्ट करते हैं। इसको हम लोग अप्रॉक्सीमेटली 8000 से 15000 आरपीएम पे रोटेशन पर मिनट पे हम लोग इसको रोटेट करना सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। उसके बाद में जो हमारा फीड मटेरियल है जिसका हमें साइज छोटा करना है उसको हम लोग हॉपर में प्लेस कर देते हैं। हॉपर में जब वो आता है तो सबसे पहले वो हमें वर्टिकली यहाँ पे डाउनवर्ड उसका मूवमेंट होता है। हॉपर से वो हमें सबसे पहले नीचे की ओर आते हुए देखने को मिलता है। उसके बाद में वो वहाँ पे हॉरिजॉन्टली अंदर की ओर उसका मूवमेंट होता है, फिर वो अंदर की ओर जो फीड मटेरियल है वो यहाँ पे मूव करता है। उसके बाद में अगर हम लोग देखें तो जब हमारा जो वहाँ पे हैमर्स हैं वो रोटेट होते हैं और उनके कांटेक्ट में मटेरियल आता है तो हैमर मटेरियल को बीट करते हैं, उसके ऊपर चोट पहुँचाते हैं और जब उसके ऊपर वो चोट पहुँचाते हैं तो उससे हमें स्मॉल पार्टिकल्स बनते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। इस तरीके से जब हमारा पार्टिकल पर्याप्त रूप में स्मॉल हो जाता है तो वो स्क्रीन को वहाँ पे पास करता है और हमें रिसीवर में कलेक्ट होते हुए देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से हमारा Hammer Mill हमें वर्क करते हुए देखने को प्राप्त होता है। लेकिन जो हमारे यहाँ पे हैं, जो हमारा पार्टिकल्स हैं, प्रोडक्ट है, उसका जो एग्जिट है वो बेसिकली टेंजेंशियल होता है। मतलब पार्टिकल यहाँ पे जो, जो हमारा वो 90 डिग्री है उससे बाहर नहीं आता है, वो एक एंगल से हमें बाहर आते हुए यहाँ पे देखने को मिलता है। तो बेसिकली जो हम लोग स्क्रीन यूज़ करते हैं, छन्नी यूज़ करते हैं, उसका जो पोर साइज है उससे स्मॉल पार्टिकल्स हमें उसमें से बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। लाइक अगर हमने एक स्क्रीन लिया है वो, वो जिसका कि जो पोर साइज है वो 50 एम एम है, तो ऐसा नहीं है कि 50 एम एम के पार्टिकल्स उसमें से बाहर आएंगे, वो 50 एम एम से कम साइज के पार्टिकल उसमें से बाहर आएंगे क्योंकि टेंजेंशियल मूवमेंट हो रहा है। अब यहाँ पे हमारा जो हैमर की स्पीड है वो भी काफ़ी हद तक इन्फ्लुएंस करती है कि पार्टिकल किस साइज़ के होंगे, और जो हमारी स्क्रीन है उसकी थिकनेस, जो मोटाई है, वो भी इसको इन्फ्लुएंस करती है कि किस साइज़ के पार्टिकल्स उसमें से बाहर निकलेंगे। अगर स्पीड स्लो है तो हमें बड़े पार्टिकल्स बाहर निकलते हुए देखने को मिलेंगे क्योंकि एंगल वहाँ पे इस प्लेस पे कम होगा। और अगर स्पीड तेज़ है तो एंगल जो हमारे पार्टिकल का वो निकलने का है वो यहाँ कम हो जाएगा और हमें छोटे पार्टिकल्स उसमें से बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होंगे। उसी के प्लेस पे अगर हम लोग थिकनेस को देखें तो अगर हमारी स्क्रीन अगर पतली है तो उस कंडीशन में हमें इस प्लेस पे उससे यहाँ पे मोटे पार्टिकल्स बाहर निकलते हुए देखने को मिलेंगे। और अगर जो स्क्रीन है वो हमारी यहाँ पे अगर उसकी थिकनेस ज़्यादा है तो हमें स्मॉल पार्टिकल्स उसमें से बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होंगे। तो हमारा यहाँ पे स्पीड ऑफ हैमर और जो थिकनेस ऑफ स्क्रीन है वो यहाँ पे पार्टिकल साइज, किस साइज के पार्टिकल्स उसमें से बाहर निकलेंगे उसको काफ़ी हद तक इन्फ्लुएंस करते हैं। अब आइए Hammer Mill के क्या-क्या यूजेस हैं, एप्लीकेशंस हैं, उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो जो Hammer Mill है उससे फाइन टू मॉडरेट ग्राइंडिंग के पाउडर्स हम लोग यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। Hammer Mill की जो स्पीड है उसको अगर चेंज करते हैं तो हम लोग यहाँ पे इस प्लेस पे अगर स्पीड को काफ़ी तेज़ कर देंगे तो हमें फाइन पाउडर्स प्राप्त होंगे और स्पीड को अगर थोड़ा स्लो रखेंगे तो हमें वहाँ पे थोड़ा सा मोटे पार्टिकल्स प्राप्त होंगे। इस तरीके से अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे हमारा जो पार्टिकल है जो कि हम लोग Hammer Mill के थ्रू अचीव कर सकते हैं वो 10 से 400 mm के बीच के पार्टिकल्स को हम लोग Hammer Mill को यूज़ करके प्राप्त कर सकते हैं। अब अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो अगर हमारा जो मटेरियल है वो नॉन एब्रेसिव है, रिएक्ट नहीं करता है या हल्का फुल्का रिएक्ट करता है, मॉडरेटली एब्रेसिव है, उसके साथ साथ में अगर हमारा जो मटेरियल है वो है ब्रिटल है और वो वहाँ पे आसानी से इम्पैक्ट होने पे टूट जाता है तो उसको हम लोग Hammer Mill को यूज़ करके आसानी से उसका साइज छोटा कर सकते हैं। और Hammer Mill अधिकतर ड्राई मटेरियल की ही मिलिंग में हम लोग इसको यूज़ करते हैं। अगर हमारा मटेरियल वेट होगा, गीला होगा तो क्या होगा, वो हैमर से जाके चिपक जाएगा और उसके साथ में घूमता रहेगा, किसी भी प्रकार का साइज छोटा नहीं होगा। तो हमारे ऐसे सब्सटेंस जो कि ड्राई हो, जो कि हमारे हैमर से चिपके ना, हमारे इक्विपमेंट की वॉल से ना चिपके, उसका हम लोग साइज Hammer Mill को यूज़ करके रिड्यूस कर सकते हैं। अब अगर हम लोग Hammer Mill के एडवांटेज के बारे में बात करते हैं तो इसका जो सबसे पहला एडवांटेज है कि इसका जो सेटअप है, इंस्टॉलेशन है, वो भी काफ़ी इजी होता है। अगर उसके पार्ट को हमें अलग-अलग करना है, उसको डिसमेंटल करना है तो भी वो काफ़ी आसान होता है और इसकी क्लीनअप भी काफ़ी आसान होती है। तो इसमें इसका जो इंस्टॉलेशन है, डिसमेंटल है और क्लीनिंग है वो काफ़ी ईजी होती है। ये इसका पहला एडवांटेज है। उसके बाद में अगर हम लोग अगले एडवांटेज को देखें तो यहाँ पे हम लोग काफ़ी प्रकार के फीड स्टॉक को हैंडल कर सकते हैं। स्क्रीन के जो हमारा साइज है उसको अलग, अ, उसको अगर हम लोग अलग-अलग यूज़ करें तो हम लोग यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के सब्सटेंस को सिंपली यूज़ कर सकते हैं। अगर हमारा जो पार्टिकल है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, उसको थोड़ा छोटा करना है तो फिर उसको भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। अगर हमारा जो पार्टिकल है वो छोटा है, उसको और ज़्यादा छोटा करना है तो उसके भी, उसको भी हम लोग यहाँ पे सिंपली यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोग इसको यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के फीड स्टॉक के साइज़ को छोटा करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। Hammer Mill यहाँ पे काफ़ी कम स्पेस ऑक्यूपाई करता है, ज़्यादा स्थान वो नहीं घेरता है, जिसके कारण कि अगर हमारे पास थोड़ा कम स्पेस है वहाँ पे भी हम लोग Hammer Mill को प्लेस कर सकते हैं। ये कम स्पेस ऑक्यूपाई करता है। उसके बाद में अगर इसके हम लोग अगले जो हमारा एडवांटेज है उसको देखें तो ये एक हमारा जो वर्सटाइल इक्विपमेंट है वो है, क्योंकि हम लोग अपने अनुसार जो हैमर की स्पीड है वो चेंज कर सकते हैं, स्क्रीन को भी अपने अनुसार रैपिडली हम लोग सिंपली चेंज कर सकते हैं। तो अलग-अलग अगर हमें पतले पार्टिकल चाहिए तो भी हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा मोटे चाहिए तो भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। अलग-अलग जो हमारा साइज रेंज है उसके पार्टिकल्स को यहाँ पे हम लोग अचीव कर सकते हैं स्पीड को और जो स्क्रीन है उसको चेंज करके। उसके बाद में अगर ये हमारा इक्विपमेंट एक जो क्लोज्ड जो इन्वायरमेंट है उसमें ये एक क्लोज इक्विपमेंट होता है तो जो डस्ट वगैरह है उसमें से कोई डस्ट बाहर न निकले उसको हम लोग सिंपली रिड्यूस इस प्लेस पे कर सकते हैं और एक्सप्लोजन जो हजार्ड है उसको प्रिवेंट सिंपली कर सकते हैं। लाइक अगर हमारा जो सब्सटेंस है जिसके साइज को छोटा करना है, अगर वो थोड़ा टॉक्सिक है या वो जो हमारे ऑपरेटर है उनको नुकसान दे सकता है, तो अगर Hammer Mill को यूज़ करते हैं तो उसमें से ज़्यादा डस्ट नहीं निकलती है, जिसके कारण कि हम लोग एक्सप्लोजन हजार्ड को यहाँ पे प्रिवेंट कर सकते हैं। अब अगर हम लोग यहाँ पे इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करते हैं तो जो हमारे Hammer Mill है उसका जो सबसे पहला डिसएडवांटेज है कि उसमें हमें बार-बार स्क्रीन क्लॉग्ड होते हुए, भटते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो जब हमारे जो पार्टिकल्स हैं उनका मूवमेंट होता है तब तो वो उसके अंदर घूमते रहते हैं, लेकिन मूवमेंट जैसे ही थोड़ा सा स्लो डाउन होता है हमारे जो पार्टिकल्स हैं, जो ओवर साइज पार्टिकल्स हैं वो छन्नी के ऊपर आके रुक जाते हैं। तो इस तरीके से हमारी जो स्क्रीन है वो क्लॉग्ड हो जाती है। तो फिर हमें इक्विपमेंट को स्टॉप करना पड़ता है, उसमें से स्क्रीन को बाहर निकाल के क्लीन करना होता है, ओवर साइज पार्टिकल्स को फिर से ऊपर में डालते हैं और फिर से इक्विपमेंट को स्टार्ट करते हैं। ये इसका सबसे पहला ड्रॉबैक है। उसके बाद में जब हैमर्स हाई स्पीड से मूव होते हैं तो क्या होता है, इक्विपमेंट के अंदर, मिल के अंदर हमें हीट बिल्डअप होते हुए यहाँ पे वो देखने को मिलती है और इस हीट से हमारा प्रोडक्ट भी वहाँ पे डिग्रेडेड हो सकता है, उसकी भी पॉसिबिलिटी यहाँ पे होती है। तो इक्विपमेंट जब ऑपरेट होता है तो ये हमें काफ़ी गर्म होते हुए देखने को मिलता है, जिसके कारण कि हीट सेंसिटिव मटेरियल वहाँ पे ख़राब हो सकता है। उसके बाद में अगला अगर जो हमारा डिसएडवांटेज है उसको देखें तो यहाँ पे जो हमारी स्क्रीन और हमारा मिल है, अगर कोई एब्रेसिव फीड है वो अगर उसको ऑपरेट करते हैं तो स्क्रीन और जो हमारी मिल है वो हमें ख़राब होते हुए, अफेक्ट होते हुए यहाँ पे देखने को प्राप्त हो सकती है, क्योंकि हमारा जो फीड है वो स्क्रीन और जो हमारी मिल है उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में रहता है, जिससे कि वो उसको ख़राब कर सकता है। अब अगर हम लोग देखें तो इसका जो अगला डिसएडवांटेज है कि अगर हमारा मटेरियल फाइब्रस है, हार्ड है और स्टिकी मटेरियल है तो उसको, उसका साइज हम लोग इस इक्विपमेंट में छोटा हम लोग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो फाइब्रस मटेरियल है वो इम्पैक्ट से तो उसका साइज़ छोटा नहीं होगा। उसको अगर हमें उसके साइज़ को छोटा करना है तो उसके लिए हमें स्पेसिफिकली कटिंग मिल की आवश्यकता होगी। उसके बाद में अगर मटेरियल काफ़ी हार्ड है तो भी उसमें वहाँ पे उसका साइज़ छोटा नहीं होगा, और स्टिकी है तो क्या होगा, वो हैमर से जाके चिपक जाएगा और फिर उसमें वहाँ पे रोटेट होता रहेगा, उसका भी साइज़ छोटा यहाँ पे नहीं होगा। तो इस तरीके से ये हमारे Hammer Mill के कुछ डिसएडवांटेज हैं। तो I think so Hammer Mill का principle, construction, working, application, advantage और डिसएडवांटेज आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.